नमस्कार सातियों स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल के एक नए वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अगर आपने भी रोइनेट कमपनी की एजेंट आइडी लिया है जो की अगर आपने भी रोइनेट से जोड़कर अपने कमपनी के माद्यम से अगर रोइनेट की एजेंट आइडी बनवा लिया है तो उसे फर्स्ट टाइम लोगिन करके आपको KYC कैसे करना है KYC के लिए आपको क्या-क्या दास्तावेज लगेंगे और क्या-क्या साउधानिया रखना है आपको और KYC करते टाइम आपको किन-किन बातों का दिहान रखते हुए आपको KYC कैसे करना है उसके सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिनने वाली है तो आप से छोटी से रिक्वेश्ट है कि आप वीडियो को बिना इसकिप किये एंड तक पूरा जरूर देखे और साथ ही रोइनेट की KYC कैसे करेंगे एजेंट फर्स्ट टाइम लोगिन करके तो आप उसकी प्रोसेस को जरूर समझे तो चलिए बिना टाइम गवाई वीडियो कर लेते इस्टाट वीडियो की स्टाट करने से पहले आप से छोटी से रिक्वेश्ट अगर आप हमारे चैनल पर पह है दोस्तों फाइनली हम आचुके हैं हमारे मोबाईल के स्क्रीन पर यहां से आपको सिंपल सा अपना एक प्लेश्टोर ओपन कर लेना है प्लेश्टोर ओपन करने के बाद आपको सिंपल सा यहां पर सर्च कर देना है रोइनेट मोबाईल एप्लिकेशन जो रोइनेट का मो सब्सक्राइब देख सकते हैं यहाँ पर आप यूजर कोड़ मांगा जा रहा है यहाँ पर आपको पासफट डाल देना है यूजर कोड़ आपको कहां पर मिलेगा तो मैं आपको यहाँ पर बता दूँगा कि आपने डिस्टीबुटर को आईडी एजेंट रजिस्टेशन करवाते टाइम जो इमेल आईडी दिया था उस पर आपको एक रजिस्टर कोड मिल जाता है या फिर आपने अगर अपना रजिस्टर मोबाइल नमर दिया था उस पर भी आपको एक यूजर और पासवर्ड आपको रजिस्टर मोबाइल पर और मेल पर दोनों पर मिल जाएंगे तो आपको सिंपल साथ जो रजिस्टर कोड आपको प्राप्त होता है उसे यहां पर इंटर कर लेना है यूजर कोड और नीचे आपको अपना पासवर्ड डाल देना है पासवर्ड डाल के जाती है ट्रांजेक्षन लिस्ट जीकत दिख जाता है और अब अब सारी सर्विसेंग वह हैं पर दिख जाती तो फिलहल इस वीडियो में तो मैं आपको के बाईसी कैसे करेंगा उसकी बसर्विस बताने वाला हो तो यहां पर देख सकते हैं one-sc鏡 सकते हैं आपको यहाँ पर एक पSw spa मिल जाता है यहाँ परम बृप तो हैं ने vendo ले लेना है इस ब्लिक करेंगे तो आपका नीज़ नीभल होघाएगा तो यहाँ पर aging कैसे लेंगे रोख में जाएगा तो आपको सिंपल साइस केप्चर वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको कुछ परी परमेंशन अलाओ कर लेना है जैसी परींशन करते हैं आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर एलपी फोट्र ले लेना आ जैसे यह फोटो लेते हैं तो आपको अप्लोड करने के लिए आपको कर लेना है जैसे अपलोड करेंगे तो आपकी यहाँ पर फोटो को तो यहां पर देख सकते हैं अब यहां पर एक आप्सन मिल जाता है आपको जिम्पल सा यहां पर आपको देख सकते हैं जैसे इसके आपने अपने अपने फियोटू क्या लिया है अभी आपको नीचे आपसन मिल जाता है KYC Verification के लिए आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर थम विप्रेशन करना है अपनी बायोमेट्रिक डिवाइस को रेडी कर लेना है जिस डिवाइस को आप यूज करते हैं अपने मोबाइल में उसके RD सर्विस के मोबाइल अप्लेकिसन कि इस्कृंपर कुछी श्टैप से चुर्वाइल पर गोड्य पिणि की गया जाएगा उस को आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है और जाएगा और देख सकते हैं और दो लिए चार दियागा अब बदे आपको उकलोच कर लेना है उसके बाद में आपको थम्weight navigation के लिए, यहां पर डिवाइस मिल जा ती रिवाइस आपनी सिलेक्ट कर लेना है, आपके पास ढो भी डिवाइस है, उसको यहां पर सिलेक्ट कर लेना है, उसके पहले आपको सिंपल सा अपने play store से, जो device यूज़ करते हैं उसके driver को install करने ना है biometric driver को अभी आपको simple सा skin करने के लिए आपको simple इस button पर click कर लेना है जैसे इस option पर click करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी screen पर आगे कुछ step से interface सामने सो जाएगा यहाँ पर आपके device ready होगी तो आपको यहाँ पर capture मांगा जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं जैसे skin वाले option पर click करेंगे तो आपके device के यहाँ पर red line जो blink कर दिया जाएगा अभी आपको यहाँ पर capsing ball सा finger को capture कर लेना है जैसे डैन वाले option पर click करेंगे तो आपके screen पर कुछ step से interface सामने सो जाएगा यहाँ पर आपको देख सकते हैं आपको KYC has been complete successfully इसका SMS भी आपको मिल जाता है स्क्रीन पर आप देखेंगे आपके जो रजिश्टर मोबाइल है उस पर कैसे में साता है उसमें लेखा रहता आपका डियर आपका नाम लिखा रहाएगा उसके बाद में यह है सक्सेजबूली अनबोर्डिंग और यहाँ यहाँ पर आपको जैसे आप फोटो वाले अप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो फोटो केप्चर किया था वो इसक्रीन पर देख जाएगे आपको उसके बाद में आपको बेक हो जाना है बेक होने बाद आप सिंपल साब व सकते हैं आपको सक्सेस का मिल जाएगा स्क्रीन पर तो इस टाइब से आप के वाइसी करेंगे उसके अपको कुछ टेम वेट करना है क्योंकि कंपनी के पास आपका लग सकता है तो कुछ टैम आपको वेट कर लेना हिसे बार कि जलैंगे तो फिलहाला आज कि िझाँनी फिर्प्तक्यार की जब जाये हैं end वंदे मातरम साती हो वीडियो को पुरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ऐसे जूड़े रहेगा हमाज चैनल साथ और देखते रहेगा लाटेस्ट निव और डिजिटल सर्विस से रिलेटेट सारे वीडियोस